हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। आज मैं बताने वाला हूँ डेटा सेवर कैसे कर सकते हो अपने डिवाइस में। अगर डेटा वगैरह जल्दी ख़त्म होता है तो एक सेटिंग होता है जिसको आप ऑन करके डेटा सेवर कर सकते हो। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, मेरे पास है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मेरे पास फ़ोन है Poco C61, इसी में आपको बताने वाला हूँ। अगर आपके पास ये फ़ोन है तो इसमें आपको ये सेटिंग काम करेगी। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल पर पहले बार तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको इस टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियो मिलता रहे अलग-अलग टॉपिक पे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है सिंपली डाटा सेवर, और यहाँ से आपको ये इंडिकेटर कर देगा। अगर ये ऑफ होगा तो यहाँ से आप इसको ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। दूसरा तरीका आपको क्या करना है, ये फाइल ऐप्स आपको ओपन करना है। अगर आपके पास नहीं है ये वाला ऐप्स तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, इसीलिए अवेलेबल है। उसके बाद आपको यहाँ पे फाइल ऐप्स वाले ऑप्शन में ओपन करना है। आपको फाइल को जैसे आप ओपन करोगे तो आपको ऐसा दिख जाएगा। इसको ऊपर करना है, यहाँ पे ऐप्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे सिस्टम पे क्लिक करना है। यहाँ से बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपका डेटा वगैरह कहाँ कहाँ खर्च हो रहा है वो आपको देखना, आपको दिखेगा करियर सर्विस, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से क्लियर कैच कर देना है। अगर आपका नहीं हुआ है तो आप कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से बैक कर देता हूँ और क्लियर कैच लिखा हुआ तो आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाता है। यहाँ पे क्लीनर वाले ऑप्शंस पे क्लिक कीजिए, यहाँ से फोर स्टॉप कर दीजिए इसको, क्योंकि ये डेटा लेता है आपका फालतू में, आपको पता तक नहीं चलता है। एंड्रॉयड सेटअप पे जाना है और आपको स्टोरेज पे क्लिक करना है और क्लियर कैच कर देना है इसको भी। और जो ऐप यूज़ नहीं करते उसको स्टोरेज क्लियर कर दीजिए या फिर अनइंस्टॉल कर दीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। ये है आपको री, डाटा रिस्टोर टूल। इससे आपका अगर फ़ोटो वीडियो अगर डिलीट हो जाते हैं तो रिस्टोर कर सकते हैं। इस, इस टॉपिक पे हम किसी और दिन बात करेंगे। तो गाइस कैसा लगा वीडियो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसी प्रकार से अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो।